इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें live history india.
अरब महासागर के किनारे एक पुराना सैनिक किला पूरी शान से खड़ा है। यह है शक्तिशाली और शानदार कोलाबा किला। व्यापारियों और नौसेना के बेड़ों का केंद्र रहा ये बंदरगाह महान मराठा सरखेल kanhoji आंग्रे का मुख्यालय हुआ करता था। ये है कोलाबा किले की कहानी। alibaug का नाम दौलतमंद व्यापारी अली के नाम पर पड़ा था, जो यहाँ 300 साल पहले रहा करता था। उसने यहाँ आम जनता के लिए बड़े बड़े बाग और पेड़ पौधे लगवाए। alibaug की दिलचस्प बात यह भी है कि पूरे कोंकण इलाके में ये एकमात्र स्थान था जिसने पुर्तगालियों और मराठों दोनों को पनाह दी। कोलाबा किला alibaug के समुद्री किनारे से 2 किलोमीटर दूर बीच समुद्र में बना हुआ है और पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने इस विशाल और उजाड़ जगह को सन 1662 में नौसेना का मुख्य स्टेशन बनवाने का आदेश दिया था। छत्रपति शिवाजी महाराज ने दक्षिणी कोंकण की मुक्ति के बाद इसे किलेबंदी के लिए चुना। किले का निर्माण कार्य सन 1662 में आरंभ हुआ। सन 1680 में इसे नौसेना का मुख्यालय बनाने के लिए और मजबूती देने का काम शुरू हुआ। लेकिन किले का निर्माण कार्य सन 1681 में छत्रपति शिवाजी महाराज के देहांत के बाद उनके पुत्र संभाजी महाराज ने पूर्ण करवाया।
alibaug का जो शहर है वो एक अली नाम के शख्स ने पहले बसाया। उन्होंने वहाँ बहुत सारी बावड़ियाँ बनाई और बावड़ियों के साथ बाग बनाए, और ये करीब एक 250 साल पहले की बात है। alibaug इतना फेमस है तो इस कारण से है कि यहाँ बहुत ही ब्यूटीफुल लंबा बीच है। alibaug का बीच जो है उसका ग्रेडियंट एकदम ही लो है। एक लो ग्रेडियंट के वजह से आप दूर पानी के अंदर चलते हुए जा सकते हैं और बीच के सामने एक बहुत ही ब्यूटीफुल फोर्ट बनाया गया है जिसे कुलाबा का किला कहते हैं। तो ये जो किला है वो शिवाजी महाराज ने बनाया था। करीब 1662 में उन्होंने यहाँ फोर्टिफिकेशंस बनाए थे। 1680 में उन्होंने फिर से रिपेयर किए थे और उनके देहांत के बाद 1681 में उनके बेटे संभाजी राजे ने यहाँ का काम कंप्लीट किया था। शिवाजी महाराज पश्चिमी तट के पहले राजा थे जिनको एक नेवी बनाने का इम्पोर्टेंस समझ में आया, तो उन्होंने यहाँ alibaug में उनके नेवी का मेन बेस बनाया और जो उनकी नौसेना थी यहाँ करीब उनके देहांत के बाद भी एक 150 साल के लिए उनकी नौसेना का मेन बेस, मराठाओं की नौसेना का मेन बेस alibaug रहा गया है।
पेशवा बालाजी विश्वनाथ ने सन 1713 में हुए एक समझौते के तहत कोलाबा किला और कई अन्य किले अपने काबिल मराठा एडमिरल या सरखेल kanhoji angre को सौंप दिए थे। 10 जहाज़ों और अन्य संसाधनों के साथ आंग्रे ने नौसेना का अद्भुत बेड़ा और सैनिक तकनीक विकसित की और भारत में सबसे ज़्यादा ताकतवर नौसेना तैयार की। कान्होजी आंग्रे ने कोलाबा किले को अपना मुख्यालय बनाया और कोलाबा बंदरगाह की स्वतंत्रता को बचाने के लिए वहीं से दुश्मनों के जहाज़ों पर फौजी छापेमारी की। उन्होंने अपना सिक्का भी जारी किया जिसका नाम था अलीबागी रुपया। नवंबर सन 1721 में अंग्रेज और पुर्तगाली दोनों मिलकर कोलाबा किले को आंग्रे से हड़पने के लिए आए। लगभग 3000 पुर्तगाली सैनिकों और 3 अंग्रेजी जहाज़ों ने कोलाबा किले पर हमला किया, लेकिन वो नाकाम रहे। पुर्तगालियों और अंग्रेजों ने आंग्रे को वश में करने की कई कोशिशें की, लेकिन आंग्रे अपराजित रहे। जुलाई सन 1729 में कान्होजी राजे आंग्रे की कोलाबा किले में ही मृत्यु हो गई थी। आंग्रे की समाधि आज भी पूरी शान के साथ alibaug में मौजूद है।
पहले alibaug का जो कमांड था वो दरिया सारंग जो थे उनके हाथ में था और बाद में इस एरिया का कमांड दिया गया kanhoji angre को। कान्होजी आंग्रे ने कोलाबा किले को उनकी राजधानी बनाया और alibaug का जो शहर था वहाँ उनका महल वगैरह था। और कोलाबा का किला जो है वो आज भी यहाँ इंटैक्ट है और बहुत ही ब्यूटीफुल हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है।
कोलाबा किले परिसर में आकर्षित करने वाली कई चीज़ें हैं। सबसे खास बात यह है कि किले के अंदर मीठे पानी के कुएं हैं, जबकि किला समुद्र किनारे बना हुआ है। किले में कई मंदिर भी मौजूद हैं, जिनमें सबसे मशहूर है सिद्धि विनायक मंदिर, जो राघोजी आंग्रे ने सन 1759 में बनवाया था। किले की उत्तरी दीवार के पास 2 अंग्रेजी तोपें भी मौजूद हैं।
कोलाबा किला का किला जो है एक बड़े से पत्थर के ऊपर बनाया गया है, बेसाल्ट पत्थर के ऊपर, जो छोटा सा टापू है वहाँ, और करीब 900 मीटर लंबा है नॉर्थ साउथ और एक 350 मीटर ईस्ट वेस्ट। उसके नॉर्दर्न डायरेक्शन में दूसरा एक छोटा किला है जिसे सरजे कोट कहते हैं। और ये सरजे कोट का किला इस कारण बनाया गया था कि लैंड पे जहाँ छोटा सा एक किला हीराकोट नाम का बनाया गया था, अगर वो एनिमीज़ के हाथ में गिर जाए तो वहाँ के गन्स को डिफ्लेक्ट करने के लिए ये सरजे कोट बनाया गया है। कोई लोग ऐसा भी कहते हैं कि सरजे कोट में शिप्स का मैन्युफैक्चरिंग हुआ करता था, मगर आर्कियोलॉजिस्ट को आज कोई भी उसका सबूत नहीं मिला हुआ है।
जो मेन किला जो है काफ़ी इंटैक्ट कंडीशन में है। उसके वॉल्स विदाउट मोर्टर बनाए गए हैं, मतलब उसे कोई सीमेंट वगैरह नहीं यूज़ किया है। ब्लॉक ऑन ब्लॉक टेक्निक है जिसे एशलार मेसनरी कहते हैं। और पूरा जो किला है उसकी जो तटबंदी है वो पूरी बेसॉल्ट से बनी हुई है। काफ़ी महलों के अवशेष है अंदर। जो आंग्रेयों का वाड़ा हुआ करता था, उनका जो पैलेस हुआ करता था, उनके रुइंस हैं। वेल्स है अंदर, बावड़ियाँ जिसमें आज भी मीठा पानी है। एक बहुत बड़ा वाटर टैंक है जिसकी चारों बाजू सीमेंट कंक्रीट की आज दीवारें हैं और उसमें आज भी पानी भरा हुआ रहता है। और जब हम वहाँ गए थे तो काफ़ी सारे कछुए भी थे, तैर रहे थे उसमें। और ये मीठे पानी का जो रिजर्वायर है इस टैंक में, इसी कारण से ये फोर्ट इम्पोर्टेंट था कि आप इस किले के लोगों को स्टार्व आउट नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास चाहिए उतना पीने का पानी था। बराबर इसके सामने एक मंदिर है, ये टिपिकल पेशवा पीरियड का मंदिर है, गणेश मंदिर है। उसके बाजू में दो छोटे मंदिर लगे हुए हैं, उसमें से एक हनुमान जी का मंदिर है। ये गणेश मंदिर है जिसको बाद में आगे एक मंडप भी लगाया गया है जो ऑक्टागोनल शेप का है। ये टिपिकल लेट पेशवा स्टाइल का मंदिर है। मगर जब हम अंदर जाते हैं मंदिर में और मंदिर के दरवाजे के पास जाते हैं जो गर्भगृह का दरवाज़ा है, तो हमें ऐसा महसूस होता है कि शायद पहले ये गणेश जी का मंदिर नहीं था, क्योंकि लिंटेल में बीच में हमें कृष्ण भगवान दिखते हैं मुरली बजाते हुए। तो शायद पहले ये एक वैष्णवाइट श्राइन था और बाद में ये गणेश मंदिर बना, या शायद नहीं भी। इसके बारे में काफ़ी चर्चा हो चुकी है हिस्टोरियंस और रिलीजियस स्कॉलर्स के बीच में। इसको छोड़ के दो बड़े द्वार हैं। हम जब कोलाबा का किला एंटर करते हैं तो जो महाद्वार है उससे एंटर करते हैं जो alibaug को फेसिंग है, और सदर्न एंड पे दूसरा दरवाज़ा है जिसे यशवंत दरवाज़ा कहा जाता है। जब आप यशवंत दरवाजे के बाहर देखते हैं तो आपको राइट साइड के ऊपर एक बहुत ही छोटा बंदर, बहुत ही सुंदर और छोटा बंदर दिखता है। ये बंदर पत्थरों से बनाया गया है, एक ब्रेक वाटर है। कोलाबा किला नेवी का हेडक्वार्टर्स था और नेवी के जो एडमिरल थे उनका हेडक्वार्टर्स था, तो उनके जो बोट्स वगैरह आते थे उनको रुकने के लिए ये पोर्ट बनाया गया था यशवंत दरवाजे के पास। और अंदर और भी छोटी छोटी चीज़ें मिलती रहती है हमें। दो बहुत ही बढ़िया तोप है, मगर वो ब्रिटिश पीरियड के हैं। और जब हम उनके गन कैरेजेस देखते हैं तो वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। पुराने गन कैरेजेस वुड के हुआ करते थे, जो गन फर्नीचर कहते हैं हम जिसे, लेकिन ये गन कैरेजेस मेटल के बने हुए हैं। ये इंग्लिश है, ये इंग्लैंड से लाए गए हैं यहाँ, और शायद ये ब्रिटिश पीरियड के हैं। ऐसा भी हो सकता है कि ये थोड़े अर्ली पीरियड के हो सकते हैं। काफ़ी मारामारियाँ हुई है यहाँ, युद्ध हुआ है। पोर्तुगीज़ ने हमला किया था इस किले पे, मगर वो कामयाब नहीं हुआ।
और इस दौरान कई भवन बर्बाद हो गए। एक बार भयानक आग लगने से किले की रौनक समाप्त हो गई। सन 1787 में लगी आग में आंग्रेवाड़ा पूरी तरह नष्ट हो गया। कुछ दिनों बाद इसे दोबारा बनवाया गया। सन 1840 में व्यय समाप्ति के नियम के तहत कोलाबा किला ईस्ट इंडिया कंपनी के कब्जे में आ गया। अंग्रेजों ने किले के अंदर के कई भवन गिरा दिए और बहुत सारी लकड़ियां और चबूतरे बेच डाले।
किले में 2 बार 3 बार रिकॉर्ड्स है कि आग लग चुकी थी। जो किले का बड़ा वाड़ा था, आंग्रे का वाड़ा, वो पूरे आग में डिस्ट्रॉय हो चुका था। फिर उसे रिपेयर किया गया। लास्ट में जब ये किला 1840 में ब्रिटिश के हाथ में आया तो ब्रिटिश ने वो वाड़ा डिसमेंटल किया और उसके पूरे जो लकड़ियाँ थी और बड़े बड़े बीम्स थे वो बेच दिए। इसकी भी हमें गजेटर में रिकॉर्ड्स मिलते हैं। तो alibaug का जो शहर था और जो कोलाबा किला था 19th century में डिसयूज़ में हो गया। ये पूरा कोस्ट ब्रिटिश के हाथ में आ गया और एक बार वो ब्रिटिश के हाथों में आ गया तो यहाँ पीसफुल था, उनको यहाँ ये पोस्ट मैन करने की ज़रूरत नहीं थी। मगर ऐसा भी हमें मिलता है हिस्ट्री में कि जब ये किला मराठाओं के हाथ में था तो हर बुरुज़ के ऊपर हमेशा 4 आदमी तैनात रहते थे, तोहफे लगी रहती थी, गोला बारूद तैयार हुआ करता था और कभी भी आक्रमण के खिलाफ डिफेंड करने के लिए ये किला हमेशा रेडी हुआ करता था। alibaug आज बम्बई से सिर्फ 1.5 घंटे की दूरी पे है। बहुत ही ब्यूटीफुल टाउन है, हॉलिडे डेस्टिनेशन है और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे सैलानियों को कि वो वहाँ जाए, बीच का लुत्फ़ तो उठाए, लेकिन उसके साथ साथ किले को भी जाए और किले को भी एक्सप्लोर करे और एक इतना ब्यूटीफुल मेडिवल समुद्री किला जो है उसका मज़ा ले।
ये सच है कि alibaug अपने खूबसूरत समुद्री किनारों और व्यंजन की वजह से एक मशहूर पर्यटक स्थल बन गया है, लेकिन जिन लोगों की इतिहास और शिल्पकारी में दिलचस्पी है उनके लिए ये पुराना सैनिक किला अपनी विशेषताओं की वजह से एक बार देखने लायक तो है ही।